नमिश्कार साथी हूँ हाशा करते हूँ आप सभी बहुत अच्छे हैं, सुस्थ हैं अपनों के पास हैं, अपनों के साथ हैं दोस्ता आज एक बहुत ही इंट्रस्टिंग और इंपॉर्टेंट फेक्ट आप सभी के समक्ष डिस्कस करना चाह रही थी दोस्तों हमने अपने school college days में क्या देखा होगा अगनी शमा नियंतरक देखे हैं लाल रंग के cylinder जिने हम fire extinguishers कहते हैं चाहे school colleges हो और चाहे hospital आदी में सरकारी कार्यालेों में एक्सर हम लगे देखते हैं आज इस studio में भी मेरे साथ यहाँ पर available था तो मैंने सोचा क्यों आपके संग discuss किया जाए होता क्या है दोस्तों कि हर प्रकार का fire extinguisher हर प्रकार की आग पर applicable हो मतलब हर प्रकार की आग को बुझा है ऐसा जरूरी नहीं होता होता क्या है दोस्तों देखो यहाँ पर आप जैसा कि कोईला जलना लकड़ी जलना गोबर का उपला जलना तो ठोस में लगी आग ठीक है कहीं पर ठोस में फरणीचर वगेरा जलना तो यह बुझाएगा उसको B class fire तेलों में लगी आग, liquid fuel में लगी आग, ठीक है, तो B class fire पे भी ये applicable है, और C class fire मतलब अगर कोई gas की वज़े से आग लगी है, LPG का सिलिंडर मान लो घर में कहीं फटा, या gas की वज़े से कहीं factory में आग लगी मेथेन की वज़े से, तो भी ये applicable है, तो कहने का मतलब यह है कि यदि ये तीनों इस पे लिखे हुए है, तो तो ये तीनों प्रकार की fire पे applicable है, और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि खाली आप B और C लिखा देखते हो, तो वो ठोस वाली fire पे applicable नहीं होता है, ये जानकारियां बहुत कम लोगों को होती है, इसी प्रकार से अगर हम बात कर तो ये लिखा देखते हो, तो overall कहने का मतलब ये था, कि A, B, C class fire, तीन प्रकार की class of fires होती है, extinguisher पे आप यदि देखते हो ये A, B, C, तो इसका यही मतलब होता है, कि वो extinguisher किस प्रकार की आपको उजाने के लिए applicable है, तो आशा करती हूँ, ये जानकारिया आपको करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन जरूर तबाईए, थैंक ये सो मुच्छ, टेक केर बाबा,